देखे दिली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल को नौ बार जांच जनसियों ने नोटिस दिया, समन दिये, वो बार बार अपने आपको कानून से उपर समझते रहे, उनका अहंकार उनके भ्रहष्टाचार से भी जादा बड़ा था, घोटाला तो किया है, लेकिन जा जांच जनसियों का सामना करने से भी भागते रहे, क्या कारण है, क्या अर्विंद केजरिवाल देश के कानून से उपर है, क्या उनको डर है, वो जांच जनसियों में क्यो शामिल होने नहीं गए, और ये पहला समय नहीं, इससे पहले भी सतेंदर जैन हो, संजे सिंग हो, म जो लिकर स्कैम में जेल गए हैं सुप्रीम कोर्ड से लेके अन्य कोर्ट ने उनको राहत नहीं दी है। सब पता चल जाए गए देखिए सुनिए अब यह अब यह उस समय कह रहे हैं कि दो दिन सोनिया गांदी को गिरफतार करो इंटेरोगेट करो सब कुछ बाहर आ जाएगा किसने पैसे खाया अब यह अगर सोनिया गांदी पर उनकी आज की पार्टनर पर लागू होता है तो अर्विंद केजरिवाल पर लागू क्यों नहीं होता है क्या अर्विंद केजरिवाल और इनकी पार्टी ब्रहस्टाचार करेगी और अर्विंद केजरिवाल मनीच सिजोधिया को क्लीन सेटिफिकेट देंगे सतेंदर जैन को इमानदारी का सेटिफिकेट देंगे संजे सिंग को इमानदारी का सेटिफिकेट देंगे आज वो सारे लोग जेल में है, ब्रहष्टा अचार के मामले में जेल में है, क्या ब्रहष्टा अचार करोगे और आंखें भी दिखाओगे कि मेरे उपर जांच नहीं होनी चाहिए, जनता ने मुख्यमंद्री चुना था विकास करने के लिए, वो दिल्ली का विकास भी नहीं सहीोग करना चाहिए और बताना चाहिए ये पॉलिसी शराप की क्यों बदली गई थी ये क्रोड़ोर बेखाने का काम क्यों किया गया था ये क्रोड़ बेखाए उसका गो और पंज़ाब के चुनाब में दुरूपियो कैसे किया गया था आखिर के एक के बाद एक कई सवाल जांच दंसियों के शरीमान अर्विंद केजरिवाल से होंगे इन सब के जवाल अर्विंद केजरिवाल को देने चाहिए